RCB के Retention List आई, कप्तान की हुई विदाई, नए कप्तान के लिए बड़े नामों की सूची आई हाँ इस वक्त RCB टीम के Retention List पर सभी की निगाएं क्योंकि RCB टीम पिछले साल अतक मेहनत, अतक प्रयास और भरपूर कोसिस करके भी IPL की टॉफी अपने नाम न कर पाई आधा IPL खत्म हुआ तो ऐसा लगा कि पहली टीम RCB होगी जो IPL 2024 से बाहर हो जाएगी लेकिन जब लीग फेट पूरा समापत हुआ तो अप्रत्यासी तरीके से RCB ने एक तरीके का अतिहासिक कमबैक किया और टॉफ फोर में जगा बनाया लेकिन फिर से वही सिलसिला सुरू हुआ टॉफ फोर में जगा बनाते हैं लेकिन फाइनल तक का सफर पूरा नहीं कर पाते है जिसकारर से अब मेगा ओक्सन होने वाला है जो कमिया जो खामिया इपिल 2024 में साफ नजर आ रही थी वो ओक्सन टेबल पर RCB टीम दूर करना चाहेगी क्योंकि अक्सर जब RCB की टीम सामने आती है तो ऐसा प्रतीत होता है ऐसा महसूस होता है कि सबसे कम जो टीम जो आप्सन टेबल पर रही है वो RCB ही रही है क्या रणनीती के साथ वो उतरते हैं समध से परे वहीं अगर हम इसके विपरीत इसके उलट उनकी विमेंस टीम के आप्सन टेबल आप्सन टेबल आप्सन इस्टेजी पनजर डालें तो वहाँ पर वो 20 साबित होते हैं और सभी एरियाज कवर्ड करके दिखते हैं लगता है कि आप्सन टेबल में काफी पीछे रग और उन कमियों उन खामियों को दूर करने के लिए इस बार आप्सन टेबल पर आर सीबी टीम पूरी रणनीती के साथ उतरने वाली है और बहुत हो चुका है समय अब उनको ट्रॉफी जीतने के लिए सोचना होगा हर एक प परफिक्ट रिटेंशन लिष्ट बनाना होगा कि कौन-कौन से खिलाडी ऐसे पूरो की टीम में है जो अभी भी उपियोगी हो सकते हैं जो भविष में इनके लिए बड़ा काम कर सकते हैं और जो इनकी टीम को मजबूती प्रदान कर सकते हैं तो अपने इस रिपोर्ट में अब अपना भविष्र देखेगी तो क्या फाब डूपलेसिस ही आईपिल दोजर पचीस में कप्तानी करते हुए दिखेंगे या फिर नया कप्तान होगा इन सबी बातों पर हम विचार भी मर्स करेंगे आपको पूरे विस्तार से पूरे तफसील से समझाने का प्रयास करे अगर बात करें आर्शीवी के रिटेंसन लिष्ट की तो आपको बेए पता हैं पहला नाम कौन होने वाला है क्यूंकि अगर आर्शीवी बीना ट्रौफी जीते इतना नाम कमाई है इतना fan following है अगर उनका वर्चोस IPL में अभी तक बरकरार है और आर्शीवी टीम अभी तक बरकरार रह पाई आई प्यल टीम में तो सिर्फ और सिर्फ एक खिलाडी की बदावलत वो है विराट कोली तो पहला नाम मतलब कोई निर्विरोध तरीके से वहाँ पर कोई संदेह भी नहीं है कोई संसे भी नहीं है विराट कोली पहले नाम होने वाले हैं और सबसे जादा उनको रकम दिया जाएगा रिटेन होने के लिए तो विराट कोली पहले नाम होने वाले हैं बात करें दूसरे नाम की तो भाईया यूवा सेंसेशन रजत पाटिदार रज़त पाटिदार ही वो किलाडी थे जिनोंने RCB की तस्वीर बदली थी तकदीर बदली थी हाप आप दा IPL के बाद उनका बल्ला बोला था और पूरी तरीके से RCB कमबैक करने में सफल रही थी किसकी बदलत रज़त पाटिदार के बदलत ये भारत के युवा भविश हैं RCB के भविश हैं और RCB टीम इनको किसी भी कीमत पर छोड़ना नहीं चाहेगी पिछले साली IPL 2024 में ही दिख गया था कि RCB टीम रज़त पाटिदार को पूरी तरीके से बैक कर रही है और वो मान कर चलना है कि रज़त पाटिदार उनके भविश्ट के खिलारी हैं जिसोजर से बुरे फर्ष्ट हाप के बाउजू दूसरे हाप में वो कमबैक करने में सफल रहे है अगर हम बात करें तीसरे खिलारी की तो वो मुहम्मद सिराज है देखें लाक मुहम्मद सिराज बुरे हों लाक मुहम्मद सिराज में कमिया हों खामिया हों लेकिन RCB टीम ठान चुकी है कोई उनको मुहम्मद सिराज इनकी टीम में चाहिए ही चाहिए देटोबर्स में कम्योरिया है मोहमत सिराज की लेकिन वो मुहमत सिराज के साथ आगे बढ़ेंगे मुहमत सिराज के अंदर भविश्य देख रहा है उनके लिए भारत के ऐ magnesे गिद्वाज हैं जो मझभूती उनको प्रदान करते हैं जिस वजह से मुहम्मद सिराज के साथ इस्टिक कराएंगे अगर आपको याद हो कि जो फिशला रिटेंशन हुआ था मेगा ओक्सन के लिए वहां पर उन्होंने चहल को छोड़ा था लेकिन सिराज को रिटेन किया था तो यहां पर तीसरे खिलाडी के रूप में मुहम्मद स सस्ते दाम में रिटेन करवा सकते हैं वो आर्सीवी टीम में बने रह सकते हैं पांचवे खिलाडी ग्लेन मैक्सवेल होने चाहिए हाला कि बहुत लोग इस पर सवाल उठाएंगे उनली उठाएंगे कि मैक्सवेल के अभी वह उतनी उप्योगिता नहीं रही है उतना किस विद्धवनसक रूप के लिए जानने जाते हैं आपको भी पता है और उनकी गेदबाजी प्लस पॉइंट होने वाली है और मैक्सवेल अपने आपको कम बजट में रिटेन करवाना पसंद करेंगे तो जिस वाज़े से मैक्सवेल रिटेन हो सकते हैं तो यह पांच खि कर रूप में जरूर डूपलेसित के लिए आटियम का प्रयुक करना चाहेगी नहीं देख रहा है करेंगे नहीं कप्तान क्रियास करेंगे हाला कि फिलस प्रदर्स अगर रहां अधार अप्रत लीगों अगर 시 Room. दिख रहे हैं लेकिन डुपलेसिस का रिटेन होना बहुत कथीन है क्योंकि डुपलेसिस की उम्र हो चुकी है अंतराश्ची अस्तर पर वो क्रिकेट खेलते नहीं है और अब भविश्च का टीम बनाना चाहेगी आरसीबी टीम तो डुपलेसिस से उपर उठकर नए कप्तान क के तलास में जाएगी और अगर हम ने कप्तानों की बात करें तो वह पर केल राहुल का नाम काफी मुखर्था से लिया जा रहा है यह बताया जा रहा है कि केल राहुल आर्टीबी से जुर सकते हैं और सम्भावनाय बहुत ज़्यादा क्योंकि केल राविल बड़े भारती नाम हैं बड़े भारती चेहरे हैं विराट कोली के बाद केल राहूल के रूप में भविश्य देखा जा सकता है और केल राहूल में लीडिंग लीडर वाली क्वाल्टी है वो अच्छी तरीके से लीड करते हैं थोड़ी सी उनको मानसिक्ता बदलने की जरूरत 3320 format में अन्यचार राहूल एक अच्छे विकल्प नजर आ रहा है लेकिन जो दूसरा और आश्चतर जनक विकल्प हो सकता है जो सबकी सोच से परे विकल्प सकता है वो रजट पाटिदार भी हो सकते हैं अगर राहूल को यह हासिल नहीं कर पाए राहूल को यह अपनी जोली म नहीं भागने वाले हैं विराट कोली ने साब तोर पर मना कर दिया कि हो कप्तान ही नहीं लेने वाले हैं कोई चोटिल हुआ तो जरूर एक दो मैं चोख लिए RCB टीम को लीड कर देंगे